बचपन से हम USA को एक सूपर पावर की तरह देखते आ रहे हैं अगर हम आज भी देखी तो जियो पॉलिटिक्स में US एक बड़ी गूमिगा निभागा है लेकिन रीसेंट्ली कुछ ऐसे इंसिदेंट्स हो रहे हैं जो ये शो करते हैं कि शायद USA अपनी सूपर पावर वाली पॉजिशन को खो रहा है ये इंसिदेंट्स इंटरनाशनल पॉलिटिक्स के साथ साथ एकनॉमिक एंड मिलिटरी लेवल पर भी देखते मिल रहे हैं लेकिन अगर आपको लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और ये सिर्फ रूमर्स है तो चली कुछ जो रीसेंट इंसिदेंट्स होए हैं उन पर नदर डाते हैं सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और रश्या मीटिंगी ये वहीं मीटिंग है जिसमें जो ट्रेड के लिए बाटन सिस्टम वाली बात नहीं थी खिर वो एक अलग पॉइट है लेकिन हमें historically ये पता है कि पाकिस्तान और USA काफी close रहे हैं तो जाहे जब इंडिया और पाकिस्तान की बीश में वार वा था तब भी USA ने पाकिस्तान का साथ दिया था उसकी अनावा जब भी पैसे की ज़रुरत पाकिस्तान पो पड़ी है तो USA ने पाकिस्तान कोई support दिया इसका कही न कही रीजन ये भी है कि जियो पॉलिटिक्स में कोई किसी का फ्रेंड नहीं होता सब अपनी नीट्स को देखते हैं एक दूसरे को काउंटर करने के लिए रिलेशन्स बनाते हैं और अभी पाकिस्तान जो है वो चाइना के जादा क्लोस है तो obviously हो सकता है कि वो जो है रश्या से भी अपने जो रिलेशन्स है उनको बैटर करना चाहता है अब कुछ लोग कहेंगे कि छोटी सी मीटिंगी थी और जो एनरजी है उसके बारे में बहुत सारे लोग दिसकुशन कर रहे हैं पाकिस्तान को भी अपनी नीट्स के बारे में सोचना होगा और एक्चली में यह सही भी है लेकिन इसके बाद एक और पाकिस्तान ने ड्रेस्टेक स्टैप लिया था और जो यह next incident हुआ यह काफी ज्यादा शॉकिंग था जैसे कि मैं पता है क्योंकि यूएस जो है वो एक सुपरपावर है तो उसका भी होता है कि वो दूसरे जो कट्रीज है उनके human rights के बारे में कुछ नगुछ कॉमेंट करता रहता है इन्होंने क्या किया इन्होंने एक बिल के पेशकर्श की थी कि यह पाकिस्तान पर फेबरी में elections हुए है वो फैर नहीं हुए है इसके उपर एक inquiry bet नहीं चाहिए फिर क्या था पाकिस्तान को भी गुस्सा आ गया रूमों ने USA के खिलाफी एक resolution को पास कर दिया नेक्स जो था वो था Saudi Arabia का decision तो मैं पता है कि कापी time से अगर कभी पर oil की trade करनी हो या फिर और भी कुछ जो trades होते है उसमें जो US currency है उसकी बड़ी पूमिकर रहती है लेगें 2023 में साओधी अरेविया ने ये भी अनॉंस किया कि वो US के साथ साथ बाकी currencies को भी use करना स्टार्ट करेंगे जैसे कि UR वगेरा और कहीं न कहीं जो ये decision है वो changing economic dimensions है उनको भी show करता है कि कहीं न कहीं शायद जो power है world में वो भी shift हो रहा है और एशिया में जो China है वो तेजी से powerful बन रहा है उसी किसंद जो इंडिया है उसकी भी जो power है अब देखने मिल रही है वहीं एक और चीज़ आपको देखने मिली होगी रशिया एंड चायना है वो काफी जादा close आ गया है और इंटरनेशनल लेवल पे भी अब काफी बार U.S. को oppose कर रहे है On the other hand China कभी Philippines में अपनी power show कर रहा है कभी Taiwan पे show कर रहा है और यह कहीना तहीं यह show करना चाहता है कि world level पर उनका dominance जो है वो भी बढ़ता है See USA कैसे superpower बना इस पर काफी सारे videos जो है वो already available है अगर हम उसमें गए तो यह video बहुत लंबा हो जाएगा तो हम उस पर बात नहीं करेंगे लेकिन हमारे लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर USA अपनी superpower वाली position को खोता है तो उसका impact इंडिया पर क्या पड़ेगा और इसलिए कुछ एकनॉमिस्ट का इम ही मानना है कि जो USA का decline है वो 1945 में ही start हो गया तो अब आप कहेंगे कि आर ऐसा तो नहीं हम तो अपने बच्पन से USA को ही as a superpower देखते आ रहे हैं see 1945 में half of world's economy के साथ साथ USA के पास monopoly थी nuclear weapons थे उसमें भी जिसे बाद में 1949 में Soviet ने तोड़ा था so जैसे जैसे बाकी की जो एकनॉमिस है उन्होंने recover करना start किया वैसे ही USA का जो share था वो कब होना start हो गया अब यहां यह कह सकते हैं कि evident decline देखने नहीं मिल रहा था लेकिन relative way में यह हो रहा था and यह फ्लौता reason नहीं था इसी के साथ साथ कुछ और भी challenges थे उनका सानना USA को करना पड़ा सबसे पहले बात करते हैं economic challenges की इसमें सबसे पहला था USA का national debt जो significant तरीके से बढ़ रहा था अगर हम data की बात करें तो 2023 में यह 31 trillion के असपास था जो 2024 में 34 trillion तब रोच गया अब आप कहेंगे कि जो debt है वो तो सारी countries दे रही है लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है कि अगर high debt होता है तो यह जो country की ability है उसको limit कर सकता है for example जो critical areas हैं जैसे की education sector, infrastructure इन सब पर invest करना कम हो जाता है और यह eventually जो economy है उसको भी बीग करना start कर देता है तो पिछले कुछ सालों में जो growth है economic वो भी सगिश रही है और उसके साथ साथ जो income inequality है वो बढ़ी है और इसके विज़से जो middle class है उस पर burden बढ़ गया है दूसरे नमबर पर आता है trade deficit रीसेन टाइम्स में जो USA है वो trade deficit से भी जो है सपर कर रहा है तो 2023 में trade deficit 75.1 billion dollars average परवंत रहा है और उसके साथ आपर जो imports है वो काफी जादा है exports के comparison में इसके contrast में जो China है उसने अपना trade surplus है उसे maintain किया है For example, 2023 में exports 3.3 trillion दा पहुँच गया था और import लगबग 2.5 trillion रहा So, ये disparity दिखादा है कि US जो है वो foreign products पर कितना dependent हो चुका है Third point है decline in manufacturing So, USA का जो share है वो global manufacturing में कम होता जा रहा है वहीं जो दूसरे देश है खासकर Asia में अगर आप देख रहा है तो China है, India है, Taiwan है ये सब जो है वो अपनी manufacturing को बढ़ाने का try कर रहा है So, ये सब जो हो रहा है वो USA को जो key industries है उसमें edge maintain करने में भी issue create कर रहा है So, अभी हमने economic challenges पर बात की, अब हम बात करेंगे कि military में भी इनको कुछ-कुछ issues आ रहे हैं जिसमें से पहना है military over stretch So, जैसे कि मैं पता है कि USA की जो military है वो काफी जगे पर involved है जैसे कि ये Middle East में है, Japan को भी ये लोग support करते है And ऐसी इसी वज़े से जो इनकी military है वो काफी जादा over stretch हो चुकी है So, 2023 के हिसाब से इनकी 1,70,000 से ज़्यादा जो military persons है वो 150 से ज़्यादा देशों में deployed है Major deployment में, 53,000 troops Japan में, 35,000 Germany में और 24,000 South Korea में है वहीं इनके सामने एक और बड़ी problem है defense budget अब आप उससे कहेंगे कि USA का budget allocation है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा है defense में तो उन्हें problem कैसे आ सकते So, actually मैं यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो resource allocation है और budgeting है उस पर भी कुछ challenges का इनको सामना करना पड़ रहा है So, यहाँ पर एक तो इनकी military जो है, वो overseas बहुत जादा deployed है, overstretched है प्लस जो technological जो इनको investment करने पड़ती है, वो भी है उसी के संग इनके काफी सारे ongoing military operations चलते हैं वहाँ पर भी budget allocate करना पड़ता है और इस वज़े से एक उतार है कि एक प्लिट में बहुत सारी चीज़ें आ चुकी है For example, जो fiscal year 2023 था, उसमें जो इनका budget allocation था, वो $773 billion हुआ था लेकिन इसके बाद भी जो modernization था, जो maintenance था, उसमें एक बड़ी backlog देखने मिली उसी के साथ, जो Russia-Ukraine war भी start हुआ, तो इन्हें उरोप में एक huge deployment करने पड़ी For example, 2023 में 1 lakh के गरीब जो troops थे, वो उरोप में deployed किये गए और इसमें एक बड़ी presence जो है, वो Poland और Romania जैसे देशों में देखने मिली इसमें continuous rotation उसी के संट जो Ukrainian forces थी, उनको training देना ये सब भी शाहर था वहीं इन्हें काफी सारी training भी देनी पड़ती है, जिससे कि जो NATO की capabilities है, वो भी enhance होती रहे थर्ड बड़ा challenge जो इनके सामने उबरा वो था, rise of other powers अब हमें देखने मिल रहा है कि economic and global जो power shift है, वो आ रहा है and especially जो इसका central hub है, वो Asia है, यहाँ पर China और India जैसी जो ताकते हैं, वो बढ़ रही है So 2021 में जो China की GDP है, वो 17 trillion से जाधा हो गए थी, जो कि US की GDP है, उसका करीवर्सी percent है Next है, internal politics division, जैसे कि आपने देखा है कि internally भी बहुत सारी issues देखने मिल रहे हैं इनके आप बहुत सारी चीजों में अगर इनको एक छोटी सी decision भी लेना होता है, तो बहुत ज़धा position देखने मिलती है and इसका एक बड़ा example है project 225 तो इस plan के साब से, step-by-step plan बनाया गया है, Trump supporters द्वारा जिसमें ये लोग क्या करेंगे कि आने के बाद, जो government officials है, उनको change करेंगे जिससे कि जो Trump policies को लाना चाहते है, उनको implement करना easy हो जाए and pass करना easy हो जाए at this project के अंदर, जो immigration policies है, उनमें भी बड़ी तेजी से बदलाब किया जा सकता है क्योंकि इनके supporters का मानना है, कि जो immigration है, उसकी वज़े से, जो यहाँ के लोग है उन्हें easily jobs नहीं मिल पा रही है, उन्हें difficulty का सामना करना पढ़ रहा है इन सब को मिला कर USA के सामने इस टाइम, international level पर, internal level पर और जो economic level है उन सब भी तरह से, जो challenges है, उनके सामने आचुके है इन सारी चीजों को देखकर, USA के सामने काफी सारी challenges आचुके हैं और वो जो है, वो economic level पर है, internally भी काफी सारी जो चीज़े हैं, वो stable नहीं तो आप question लिया आता है, कि अगर ये power shift होता है, तो इसका impact भारत पर गया पड़ेगा तो इसको conclude करने से पहले, हम जानते हैं, कि actually में इसके जो positive impact है, वो भारत पर गया पड़ेगा और उसी के साथ हम जो negative impact पड़ेंगे, उन पर भी बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं, economic opportunities को, तो जो US है, वो अपनी power को कोता है, economic level पर तो इंडिया के लिए काफी सारी opportunities create होंगी, और हम अपने manufacturing sector को डवलाब कर सकते हैं क्योंकि काफी सारी trades और investment है, उसको भारत में लाना ही दी हो जाएगा वहीं जो भारतिय companies हैं, उनको भी international level पर expansion का मौका मिलेगा Second है, strategic autonomy So, US की declining power का मतलब है, कि इंडिया को अपनी जो foreign policy है, उसमें जादा independence मिलेगी और इंडिया जो है, वो China और Russia से अपने relations को balance कर सकता है, बिना किसी pressure के Third number पे है, defense collaboration इंडिया को अपनी जो defense capabilities है, उसे बढ़ाने का मौका में लेगा है, और उसमें US के साथ अगर ये collaborate करता है, तो जो अपना defense sector है, उसको हम modernize भी कर पाएंगे Fourth number पे है, geopolitical influence तो इससे भारत के पास मौका आएगा, कि Asia और world level पर भी जो अपनी geopolitical influence है, उसको बढ़ाएंगे इसका मतलब है कि इंडिया regional leader की तोर पे अपने आपको project कर सकता है अब ऐसा भी नहीं है, कि सारी चीजें जो है, वो positive होंगी उपर हमने economic opportunities की बात की थी, अब हम बात करेंगे economic challenges तो अगर US की जो economy है, उसमें slowdown आता है, तो इसका असर हमारे trade और investment पे भी बढ़ेगा और उसी के संच जो इंडिया की IT industry भी है, वो भी बहुत सादा US पे dependent है, क्योंगी काफी सारे projects आते हैं तो जो layoff है, job cuts है, उस पर भी यहाँ पर देखने मिल सकता है negative impact Next है strategic vulnerability, तो जैसे कि मैं पता है कि अगर US का power decline होता है, तो यहाँ पर China है और Pakistan तो और चाइना को support कर रहा है, तो regional level पे हम को काफी सारे challenges का सामना करना पड़ सकता है तो अगर यहाँ पर US का influence कम होता है, तो जो अपने strategic interest है, उसको secure करने के लिए इंडिया को additional resources की ज़रूरत पड़ेगी तो अब कह सकते हैं कहीं न कहीं चाइना को check में रखने के लिए भी US हमारी काफी ज़्यादा मज़ग कर सकता है So अगर US की military, defense, commitment और support को कम करती है, तो उसके लिए जो इंडिया ने उसको ज़्यादा खर्श करना पड़ेगा है, अपनी capabilities है उससे बढ़ाने के लिए So इससे जो domestic economic resources है, उस पर ज़्यादा pressure पड़ सकता है So next है geopolitical uncertainty So अगर US वो अपनी superpower की position को होता है, तो one level पर एक uncertainty देखने मिल सकती है जैसे कि मैं पता है कि US वो Philippines को support करता है, Taiwan को support करता है, Japan को support करता है So यहाँ पर एक void create हो सकता है वही चाइना का influence बढ़ने से जो भारत है, उसके विए काफी सारे challenges जो है, वो create हो जाएंगे वही है basically कि ठीक है, इस से यह better, वही है इस तरह की condition है Now to conclude, अभी हमने देखा कि अगर यह superpower decline होता है, तो उसका असर दोनों रूप से पड़ेगा Positive impacts भी आएंगे, जैसे opportunities कुछ-कुछ create होके और उसी के संसन challenges जो है, वो भी बढ़ सकते है And China की बढ़ते हुए influence को देखते हुए, भारत को new strategies को adopt करना पड़ सकता है क्योंकि बहुत सारे resources को, बहुत सारे चीजों को balance out करने की ज़रूरत पड़ेंगी future में वैसे आपको क्या लगता है, कि आने वाले टाइम में क्या होगा क्या सच में, humans do have अपनी सुपरपावर खोदेगा Next, future superpower है वो कौन बनेगा And आने वाले time में क्या impact हो सकते हैं, वो आप मोचे गॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं See you in next video